इंडिया की इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज में फेथ जगाने से संबंधित हैं। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज मतलब वो एजेंसीज जो इन्वेस्टिगेशन करती हैं, जैसे पुलिस। और पुलिस के बारे में आज के समय में इमेज क्या है, मतलब जनता के अंदर पुलिस की इमेज क्या है। पुलिस करप्शन करती है, जाति करती है, इम्पार्शियलिटी करती है, मतलब अमीर लोगों का साथ देती है या फिर जो लोग पावरफुल है उनका साथ देती है। और पॉलिटिकल लीडर्स के साथ तो पुलिस की साठगांठ देखने को मिलती है। ये इमेज है पुलिस की आज के समय में जनता के अंदर। इसके बाद राइटर ये बोलते हैं पुलिस की देखो सोशल लेजिटिमेसी काफी ज्यादा कम है। सोशल लेजिटिमेसी मतलब जब बहुत ज्यादा मजबूरी हो ना तभी लोग पुलिस के पास जाना पसंद करते हैं, अदरवाइज लोग पुलिस को अवॉइड ही करते हैं। जबकि दूसरे देशों में ऐसा नहीं होता, पुलिस का नेचर आमतौर पे हेल्पिंग होता है, बहुत इजीली वो एक्सेसिबल होते हैं, लोगों को कोई डर नहीं होता पुलिस को एक्सेस करने में। इसके बाद अगर हम बात करें सीबीआई की, क्योंकि देखो पुलिस की तरह सीबीआई भी तो एक इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी है ना। देखो पहले तो शुरुआत में सीबीआई की इमेज काफी अच्छी हुआ करती थी, जब भी कोई क्राइम हो जाता और मतलब गंभीर नेचर का क्राइम हो जाता तो जनता भी मांग करने लगती कि ये केस जो है वो सीबीआई को सौंप दिया जाए, इतनी रिस्पेक्ट हुआ करती थी सीबीआई की। लेकिन ना पिछले कुछ सालों में आपने भी महसूस किया होगा सीबीआई की जो रिस्पेक्ट है ना काफी ज्यादा कम हो गई है। और उसके पीछे मेन रीजन है जो सेंट्रल गवर्नमेंट होती है वो सीबीआई को अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करती है। जैसे पहले ये आरोप यूपीए की सरकार के ऊपर लगा था और अब यही आरोप एनडीए की सरकार के ऊपर भी लगता है। हाल ही में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने सीबीआई की वर्किंग पर क्वेश्चंस रेज किए, शायद इसीलिए ये आर्टिकल पब्लिश हुआ है। कंटेक्स्ट वैसे डायरेक्टली दिया नहीं है। इसके बाद आर्टिकल में ना और बहुत सारे फैक्टर्स डिस्कस किए जाते हैं जिसकी वजह से सीबीआई पुलिस जैसी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज में लोगों का जो विश्वास है ना बहुत ज़्यादा कम है। ये फैक्टर्स हैं, बहुत सारे फैक्टर्स हैं। जैसे सबसे पहले lack of infrastructure, investigative agencies के पास इंफ्रास्ट्रक्चर का अभाव होता है, सफिशिएंट मैन पावर नहीं होती। हमेशा आप देखिएगा पुलिस स्टेशन, पुलिस स्टेशंस में इनफ मैन पावर अवेलेबल नहीं होती। आप फोन करोगे बहुत बार वो बोलेंगे स्टाफ नहीं है, अभी स्टाफ आएगा तो भेजेंगे, ऐसा रिप्लाई आता है सौ नंबर पे कॉल करोगे तो। नेक्स्ट है इनह्यूमन कंडीशंस। देखो जो पुलिस के बड़े अधिकारी होते हैं ना, ना सिर्फ पुलिस के बल्कि दूसरी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज के, उनको तो बहुत सारी फैसिलिटीज मिलती हैं, बहुत सारी प्रिविलेजेस मिलती हैं, बड़ा बड़ा घर, गाड़ी, ये वो। लेकिन जो लोएस्ट लेवल पे काम करते हैं ना इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज के पर्सनल, वो काफी ज्यादा इनह्यूमन कंडीशंस में काम करते हैं। ड्यूटी के जो आवर्स हैं वो लंबे रहते हैं, मॉडर्न इक्विपमेंट्स का अभाव है हमारी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज के पास।
एक बार, एक बात जो हम बार बार डिस्कस करते हैं, पुलिस एक शॉर्टकट इस्तेमाल करती है। कोई अपराध होता है ना, जिस पर भी शक होता है, पुलिस उसको मारती पीटती है, पुलिस सोचती है कि मारा पीटा जाएगा तो ये पर्सन अपना अपराध स्वीकार कर लेगा, ये उनको शॉर्टकट लगता है। क्योंकि देखो, आप क्राइम की जांच करोगे तो बहुत से लोगों के से आपसे बात करनी पड़ेगी, आप साइंटिफिक एविडेंस कलेक्ट करोगे, आपको बहुत दिमाग लगाना पड़ेगा। लेकिन शॉर्टकट ये है, जिस पे शक है उसको मारो पीटो, अगर उसने क्राइम किया है तो वो मान लेगा। लेकिन देखो, इस चक्कर में बहुत बार कितने इनोसेंट जो लोग होते हैं उनकी हरासमेंट हो जाती है, आप सोच के देखिए। नेक्स्ट है questionable methods of procuring evidence. Evidence इकट्ठा करने के जो मेथड्स हैं वो पुराने हैं, ऑब्सलीट हो चुके हैं, रूल बुक के हिसाब से काम नहीं करते बहुत से ऑफिसर्स, और जो गलती करते हैं उनकी अकाउंटेबिलिटी भी फिक्स नहीं होती। होता क्या है, जो गलती करेगा इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी का ऑफिसर, फॉर एग्जांपल पुलिस का, कुछ महीनों के लिए सस्पेंड कर दिया जाता है, उसके बाद दोबारा बहाल। एग्जाम्पल सेट नहीं होता कि हाँ डिसमिस कर दिया जाए, ऐसे गलती करोगे तो डर पैदा हो पुलिस ऑफिसर्स के बीच में। इसके बाद नेक्स्ट है lack of public prosecutor and standing counsels. अगर देखो जैसे पुलिस है, पुलिस ने केस बना भी दिया तो उस केस को मजबूती से लड़ने के लिए अच्छे वकील नहीं होते, सरकार अच्छे वकील नहीं प्रोवाइड करती। नेक्स्ट, सरकारी वकील के द्वारा ना बार बार एडजर्नमेंट मांगी जाती है, क्योंकि वो सरकारी वकील तैयार होकर तो जाते नहीं है कोर्ट में। देखो आमतौर पे कभी भी आप देखना, अब एक तरफ सरकार है, दूसरे दूसरे तरफ में कोई इंडिविजुअल है। अब देखो इंडिविजुअल तो पूरा जोर लगा देता है केस लड़ने में, हमेशा उसका वकील तैयार होकर जाता है, लेकिन सरकारी वकील का कोई पर्सनल इंटरेस्ट नहीं होता ना। कायदे से आइडियली उनको काम करना चाहिए पूरी इंटीग्रिटी के साथ, पूरा जोर लगाना चाहिए, लेकिन नहीं, सरकारी वकील ना बहुत कम केस बहुत कम तैयार होकर जाते हैं, और इसीलिए सरकार ज्यादातर केस हार जाती है। कभी भी देखना सरकार ज्यादातर केस हार जाती है, क्योंकि वो तैयार होकर जाते नहीं हैं, तो बार बार वो जज को बोलते हैं कि आप एडजर्नमेंट दे दीजिए, वो सोचते हैं कि अगली बार तैयार होकर आएंगे, लेकिन ऐसा कभी होता नहीं है। आप में से बहुत से लोग वकील होंगे और आपने तो ये चीज़ देखी ही होगी, आपके लिए तो ये नॉर्मल होगा। इसके बाद नेक्स्ट है undue imprisonment of under trials. Crime की इन्वेस्टिगेशन के दौरान किसी को गिरफ्तार कर लिया, अब वो पर्सन, उसके ऊपर ट्रायल चल रहा है, मामला भी साबित नहीं हुआ है कोर्ट में, लेकिन ट्रायल चल रहा है, लेकिन वो सालों साल जेल में बिता देता है, और कई साल जेल में बिताने के बाद फिर जज जो है वो एक्विट कर देता है, बरी कर देता है। लेकिन उसके साथ कितनी नाइंसाफी हो गई, क्राइम ना करने के बावजूद वो इतने साल जेल में रहा। तो अंडर ट्रायल्स को ज़्यादा दिनों तक जेल में नहीं रखना चाहिए। नेक्स्ट, जैसे ही देखो सरकार चेंज होती है ना, तो प्रायोरिटीज चेंज हो जाती हैं इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज की। सीबीआई पहले यूपीआई के लिए काम करती थी, आजकल एनडीए के लिए।
ये एग्जाम्पल्स हैं, <laughs> लिखना नहीं है आंसर में यूपीए एनडीए, ये समझने के लिए है सिर्फ। उसके बाद नेक्स्ट है cherry picking of the evidence, मतलब कि जो वो पहले से ना डिसाइड कर लेते हैं कि इसने अपराध किया है, फिर जैसे एंड आपने पहले से ही डिसाइड कर लिया कि यही अपराधी है, उसके बाद तो देखो आप सिर्फ वही एविडेंस कलेक्ट करोगे ना जिससे यह साबित हो कि इसने अपराध किया है। लेकिन कायदे से होना क्या चाहिए, रैशनली आप हर तरह के एविडेंस इकट्ठा करो और बाद में कंक्लूजन पे पहुंचो कि अपराध किसने किया है। लेकिन बहुत बार हमारी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज ना उल्टा चलती हैं, डिसाइड पहले कर लेती हैं कि इसने अपराध किया है, फिर वही एविडेंस कलेक्ट करती हैं जिससे यह साबित हो कि इसी ने अपराध किया है, बाकी सारा एविडेंस छोड़ देती हैं जिससे उस पर्सन की जो इनोसेंस है वो साबित होती हो। नेक्स्ट है इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज के ऑफिसर्स का बार बार तबादला होना, इससे भी इन्वेस्टिगेशन प्रभावित होती है। तो फैक्टर्स तो देखो बहुत हैं, इसके साथ और भी आप सोचोगे तो मिल जाएंगे। लेकिन अब बात करते हैं सजेशंस की, सॉल्यूशन क्या दिए जाते हैं। सबसे पहला तो देखो यही सजेशन है, पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव के साथ में जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज का नेक्सस है ना, इसे तोड़ो। ये इंश्योर करो कि हमारी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज के ऑफिसर्स पॉलिटिकल लीडर्स के इशारे पर काम ना करें। नेक्स्ट, पुलिस सिस्टम में रिफॉर्म लेके आओ। ये लंबे समय से मांग चली आ रही है, लेकिन खास बदलाव आया नहीं है पुलिस की फंक्शनिंग में। Even ministry of home affair ने भी ये रिकॉग्नाइज किया है अपनी status note on police reforms in India में कि पुलिस में रिफॉर्म्स लाने की आवश्यकता है। नेक्स्ट सजेशन है कॉम्प्रिहेंसिव लॉ। देखो अभी भी हमारी जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज है ना, वो किसी कॉम्प्रिहेंसिव लॉ के अंतर्गत नहीं आती हैं, एक बड़े कानून के द्वारा वो गाइडेड नहीं है। इसके इसलिए राइटर एक सजेशन ये देते हैं, आप ना एक बड़ी अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन बना दो, एक बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन जिसके अंदर सीबीआई, एसएफआईओ यानी सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेटिव ऑर्गेनाइजेशन, यही नाम है ना एसएफआईओ का, और ईडी, ये सारी ऑर्गेनाइजेशंस ना एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के अंडर आए। ऐसी आप एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन इंस्टाब्लिश कर दो जिसका नाम कुछ भी हो सकता है, फॉर एग्जांपल एबीसी। एबीसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ये सारी ऑर्गेनाइजेशन आए, सीबीआई, ईडी और एसएफआईओ। और जो ये एबीसी ऑर्गेनाइजेशन आप इंस्टाब्लिश करो ना, इसको प्रॉपर एक कानून के तहत इंस्टाब्लिश करो, मतलब पार्लियामेंट से बिल पास करवाओ और तब जाके ये एबीसी ऑर्गेनाइजेशन आप इंस्टाब्लिश करो। इसका फायदा ये होगा, लेजिस्लेटिव सुपरविजन हो सकेगा फिर उस ऑर्गेनाइजेशन का। मतलब जो एबीसी बड़ी अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन इंस्टाब्लिश की जाएगी, अगर वो कानून के तहत इंस्टाब्लिश होगी ना, फिर पार्लियामेंट भी उस ऑर्गेनाइजेशन की अकाउंटेबिलिटी फिक्स कर सकेगी। इसके बाद नेक्स्ट सजेशन ये देते हैं राइटर, जो प्रोसिक्यूशन एंड इन्वेस्टिगेशन विंग है ना, वो अलग अलग होना चाहिए।
मतलब कि इन्वेस्टिगेशन की जो टीम है वो अलग होनी चाहिए और प्रोसिक्यूशन की टीम अलग होनी चाहिए, तब जाके दोनों की बेहतर परफॉर्मेंस को इंश्योर किया जा सकता है। और जो ये अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन बने कानून के तहत, उसकी एनुअल ऑडिटिंग होनी चाहिए कि परफॉर्मेंस कैसी रही इस अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन की। नेक्स्ट, जो स्टेट इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज है ना, उनको भी मजबूत बनाओ। स्टेट में भी देखो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज होती हैं, जैसे महाराष्ट्र की एंटी करप्शन ब्रांच है, एंटी टेररिज्म स्क्वाड है, इनको भी मजबूत बनाने की आवश्यकता है। ऐसा कुछ नहीं है कि जो नेशनल लेवल पे एजेंसीज होंगी वही क्रेडिबल हो सकती हैं और स्टेट लेवल पे जो एजेंसीज होती हैं वो क्रेडिबल होकर काम नहीं करेंगी, ऐसा कुछ नहीं है। तो अगर देखो पार्लियामेंट से इस प्रकार का कोई कानून बनाया जाता है ना अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन इस्टेब्लिश करने के लिए, फिर स्टेट लेवल पे भी विभिन्न जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट की नकल करके उसी प्रकार का कानून बनवा सकती हैं। स्टेट लेवल पे भी एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन इस्टेब्लिश कर सकती हैं जिसके अंदर स्टेट की सारी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज आएं। ये भी इंश्योर करो कि उस ऑर्गेनाइजेशन में, चाहे वो स्टेट लेवल पे हो या फिर नेशनल लेवल पे, जिसके अंदर ये सारी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज आएंगी, उसमें प्रॉपर वुमन की रिप्रेजेंटेशन हो। हमारे देश में क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में वुमन की रिप्रेजेंटेशन प्रॉपर होना जरूरी है। आमतौर पे महिलाएं डरती हैं पुलिस स्टेशन को एक्सेस करने में या फिर दूसरी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज के पास जाने में। ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन होंगी तो महिलाएं भी ईजिली क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को एक्सेस कर सकेंगी। नेक्स्ट, पुलिस को देखो कम्युनिटी के साथ मिल के काम करना चाहिए, मतलब लोकल जो जनता है ना उसके साथ अपने रिलेशंस को इंप्रूव कर करके काम करना चाहिए, क्योंकि क्राइम को आपको प्रिवेंट करना है ना, लोकल लोगों का आप में विश्वास होना जरूरी है। क्योंकि अगर कम्युनिटी का पुलिस के ऊपर विश्वास है मान लीजिए, तो बहुत सारे क्राइम तो वैसे नहीं होंगे। कुछ भी गलत होगा सोसाइटी में, एम्बिगुअस होगा, संदिग्ध होगा, तो डायरेक्ट लोग सौ नंबर पे फोन मिला देंगे कि हमने संदिग्ध गतिविधि देखी है, आप आ जाइए। लेकिन लोगों का पुलिस में विश्वास नहीं होता, तो इसलिए कोई पुलिस को इन्फॉर्म ही नहीं करता। Next, time to time sensitization workshops चलाओ पुलिस पर्सनल के लिए, ताकि वो जनता के साथ अच्छे से बिहेव करें, संवेदनशीलता के साथ बिहेव करें। लास्ट बात देखो ये बोली जाती है, जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज है ना, उनके ऑफिसर्स का जो डेडिकेशन है ना, कमिटमेंट है, वो संविधान के प्रति होना चाहिए, रूल ऑफ लॉ के प्रति होना चाहिए, ना कि किसी पर्टिकुलर पर्सन के प्रति, यानी पॉलिटिकल लीडर्स के प्रति। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज में जनता का विश्वास कैसे जगाया जाए उससे संबंधित। चलते हैं आगे।